किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे जो पशुओं के जो थन होते हैं उसमें शोफ हो जाता है, जिसको हम एडिमा के नाम से जानते हैं या फिर सूजन आ जाती है, उसका हम घरेलू उपचार कैसे कर सकते हैं। पशुओं के जो थन होते हैं वो काफी ज्यादा संवेदनशील होते हैं और शरीर के अन्य हिस्सों के मुकाबले रोगों के प्रति वो ज्यादा संवेदनशील होते हैं और बहुत जल्दी प्रभावित हो जाते हैं। गाय भैंस में जो थन होते हैं उनमें एक थन में या फिर कई अधिक थनों में सूजन आने की जो समस्या होती है ये बहुत ज्यादा आम होती है। और थन और उसके आसपास के भाग में सूजन आ जाने का कारण होता है कि उसके आसपास जो द्रव होता है वो द्रव जमना शुरू हो जाता है, जिसको हम सूजन के रूप में कहते हैं। और थन की जो त्वचा होती है अधिक संवेदनशील होती है, जिसकी वजह से जो पहली ब्यांत की जो भैंसें होती हैं उनको दूध को दूहते समय अधिक दबाव के कारण या खिंचाव के कारण उसमें सूजन की समस्या आ जाती है। थन में सूजन व प्रभावित भाग की नियमित रूप से ठंडी या गर्म सिकाई करने से भी सूजन को कम किया जा सकता है। और सुबह शाम लगातार 20 मिनट तक हल्के दबाव के साथ, इस तरह से दबाव के साथ यदि आप उसकी मालिश करेंगे तब भी थन की सूजन में काफी ज्यादा आराम मिलता है। तो किसान भाइयों, अब हम बात करें कि गाय के या भैंस के जो थन में अगर सूजन आ गई है, एडिमा आ गई है, उसका हम घरेलू उपचार क्या कर सकते हैं। इसके लिए आवश्यक सामग्री मैं आपको बताता हूं जो आपके एक बार प्रयोग करने के लिए है। आपको सरसों का तेल या तिल का तेल लेना है लगभग 200 एम एल। आपको हल्दी पाउडर एक मुट्ठी आपको हल्दी पाउडर लेना है और लहसुन की जो कली होती है, लहसुन की लगभग 2-3 कली आपको लेनी है। और इसको तैयार करने की विधि होती है, सबसे पहले आपको तेल को गर्म करना है और जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें आपको जो हल्दी है उस हल्दी पाउडर को उसमें आपको मिला देना है। साथ में जो बारीक कसा हुआ ये लहसुन है, लहसुन की जो कलियां उनको पहले बारीक कस लीजिएगा, पीस लीजिएगा, उसके बाद इसको तेल में उसमें डालना है और इस मिश्रण को अच्छे से आपको मिलाना है और ज्यादा इसको उबालने की जरूरत नहीं है। और जब ये गर्म हो जाए फिर इसको उतार के ठंडा कर लीजिएगा। ठंडा करने के बाद इस मिश्रण को आपको प्रयोग कैसे करना है, इसकी जो प्रयोग विधि है, इस मिश्रण को आपको सूजन वाले हिस्से में या फिर पूरे थन में अच्छे से उसको लगा लेना है और गोल गोल घुमाते हुए इस तरह से दबाव के साथ उसकी मसलाई सी करनी है आपको। प्रतिदिन 4 बार करने से आपके जो पशु की थन में सूजन आ गई है उसको परमानेंट सही हो जाती है। और इस विधि का यदि आप प्रयोग करने हैं तो आप पहले ये सुनिश्चित कर लें कि कहीं आपके पशु को थनैला रोग तो नहीं है। यदि उसको थनैला रोग है तो इसके संबंध में पहले भी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहे तो उस वीडियो को भी पूरा पूरा देख सकते हैं। और यदि उसको थनैला रहेगा तो आप उसका उपचार कर सकते हैं। इस तरह से ये जो घरेलू उपचार मैंने आपको बताया, यदि आप इसका रेगुलरली इस्तेमाल करेंगे तो 4 दिन के अंदर पशु की सूजन कम हो जाएगी। और यदि इन घरेलू उपचार के बाद भी पशु को आराम नहीं मिलता है तो आप नजदीकी पशु चिकित्सक से जरूर संपर्क करना चाहिए। ऐसी अच्छी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और इसके संबंध में मैं पहले भी कई वीडियो बना चुका हूं, आप चाहे तो उन वीडियो को भी पूरा पूरा देख सकते हैं। एंड स्क्रीन पर आपको उनका लिंक दिखाई दे जाएगा। फिलहाल यहाँ तक वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आपका दोबारा से बहुत बहुत धन्यवाद।